Dear students, welcome back to botany class. आज हम equisetum का रिप्रोडक्शन पढ़ेंगे। अब तक हमने इंटरनल स्ट्रक्चर और एक्सटर्नल स्ट्रक्चर के बारे में पढ़ लिया था पिछले वीडियोस के अंदर। आज देखते हैं कि किस प्रकार से equisetum में रिप्रोडक्शन होता है। सबसे पहले equisetum में वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन तीनों ही प्रकार के रिप्रोडक्शन पाए जाते हैं। वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन वो रिप्रोडक्शन है जिसमें कि किसी पार्ट से, किसी प्लांट के पार्ट से ही नया प्लांट बन जाए। तो इसमें जैसा कि राइजोम इसमें पाया जाता है, अगर हम equisetum एरवेंस की बात करें तो ट्यूबर्स फॉर्म होते हैं राइजोम्स पे, और अगर वह सेपरेट हो जाते हैं, अलग हो जाते हैं, तो वह जर्मिनेशन के द्वारा नया प्लांट बना देते हैं जो कि नया स्पोरोफाइट बन जाता है। तो इस प्रकार से वेजिटेटिवली नया प्लांट प्रोड्यूस किया जा सकता है। सेकेंड तरीका है रिप्रोडक्शन बाय स्पोर्स, जो कि एक तरीके से एसेक्सुअल मेथड है रिप्रोडक्शन का। इसके अंदर स्पोर्स जो प्रोड्यूस होते हैं वह स्पोरेंजिया में प्रोड्यूस होते हैं। ये हमने आपको जब कैरेक्टर्स पढ़ाए थे लाइक इसके टेरिडोफाइट्स के, तब भी बताया था। तो स्पोरेंजिया के अंदर स्पोर्स फॉर्म होते हैं और स्पोरेंजिया जो है वह एक स्पोरेंजियोफोर पे लगे हुए होते हैं, और स्पोरेंजियोफोर जो है वह कॉम्पैक्ट स्ट्रक्चर बनाते हैं। बहुत सारे स्पोरेंजियोफोर्स मिलके एक कॉम्पैक्ट स्ट्रक्चर बनाते हैं जिसको कि स्पोरेंजिया, जिसको कि स्ट्रॉबिलस या कोन कहा जाता है। इसको अब हम डिटेल में पढ़ेंगे कि किस प्रकार से स्पोरेंजिया बनता है, कहाँ पर कैसे उसका डेवलपमेंट होता है स्पोरेंजिया का, कैसे उसका डेहिसेंस होता है, किस प्रकार से स्पोर बाहर निकलते हैं, स्पोर क्या होते हैं, कैसे होते हैं, वो सब अभी हम डिटेल में पढ़ेंगे। पहले इस चित्र में अगर आप देखते हैं तो ये एक प्लांट है equisetum का, जिसमें कि आप सबसे ऊपर देख रहे हैं स्ट्रॉबिलस है या कोन स्ट्रक्चर है। कोन स्ट्रक्चर किससे बना हुआ है? स्पोरेंजियोफोर्स से बना हुआ है। स्पोरेंजियोफोर में स्पोरेंजियम लगे हुए होते हैं। जैसे अगर आप ये मैग्नीफाइड व्यू देखते हो स्पोरेंजियोफोर का, तो स्पोरेंजियोफोर एक पेल्टेड डिस्क इस तरीके से स्टॉक है, एक डिस्क स्ट्रक्चर है जिसके अंदर की स्पोरेंजियाज दोनों साइड में आपको दिखाई दे रहे हैं और हर एक स्पोरेंजिया में स्पोर्स पाए जाते हैं। अब आते हैं स्ट्रॉबिलस या कोन का स्ट्रक्चर किस प्रकार का होता है। स्ट्रॉबिलस जो है वह टर्मिनल पोजीशन पे, मतलब बिल्कुल टिप पे होता है, प्लांट के शूट के बिल्कुल टिप पे पाया जाता है और मोस्टली ये वेजिटेटिव शूट पे पाया जाता है, लेकिन बहुत बार आप देखेंगे कि ये एक क्लोरोफिलस एक्सिस पे भी पाया जाता है।
जैसे कि आपका equisetum एरवेंस की अगर बात करते हैं तो ये नॉन क्लोरोफिलस एक्सेस पे पाया जाता है वहाँ पे। अगर स्ट्रॉबिलस का एल एस काट के देखते हैं तो हमें कैसा दिखाई देता है, ये देखिए, अगर आप हम चित्र में आप देखना चाहें तो ये एल एस कोन है जिसमें कि ये एक्सेस है कोन का और ये स्पोरेंजियोफोर है जो कि चारों तरफ एक्सेस के पाया जाता है, या ये बोल सकते हैं हम ये भी स्पोरेंजियोफोर है जिसमें कि ये डिस्क स्ट्रक्चर है और ये इसका स्टॉक है और इसके अंदर की तरफ में ये स्पोरेंजियाज हैं, इस प्रकार के स्पोर्स पाए जाते हैं और ये स्पोर्स में ये इलेटर्स हैं। तो ये पूरा स्ट्रक्चर इस तरीके का हमें समझना है। तो स्ट्रॉबिलस जो है वह उसमें एक एक्सेस पाया जाता है, एक्सेस के चारों तरफ स्पोरेंजियोफोर पाए जाते हैं। स्पोरेंजियोफोर जो है एक स्टॉक्ड स्ट्रक्चर है जिसमें कि हेक्सागोनल पेल्टेड डिस्क उसके ऊपर पाई जाती है और उसके अंदर की तरफ में आपको पाँच से दस इलोंगेटेड सिलेंड्रिकल स्पोरेंजिया हैंग करते हुए दिखाई देते हैं रिंग के अंदर। ये देखिए, ये जो स्ट्रक्चर मैंने आपको समझाया वह यही है। एल एस कोन है ये और ये पेल्टेड डिस्क है, स्पोरेंजियोफोर है जिसमें कि स्पोरेंजियाज लगे हुए होते हैं और हर एक स्पोरेंजिया जो है उसमें स्पोर पाए जाते हैं और उसमें इलेटर्स होते हैं। अब हम देखते हैं कि स्पोरेंजिया जो है किस प्रकार से डेवलप होता है। तो यहाँ पर you sporangiate type का डेवलपमेंट पाया जाता है। स्पोरेंजिएट टाइप ऑफ डेवलपमेंट से अर्थ होता है कि ग्रुप ऑफ इनिशियल्स से स्पोरेंजिया का डेवलपमेंट। तो जो सुपरफिशियल सेल्स हैं वह स्पोरेंजियल इनिशियल्स की तरह एक्ट करते हैं और वहाँ पर पेरिक्लाइनल डिवीजन देखा जाता है। सबसे पहला डिवीजन जो होता है पेरिक्लाइनल डिवीजन होता है जिसमें कि एक आउटर सेल बनता है और एक इनर सेल बनता है। आउटर सेल जो है कवरिंग बनाएगा या आप कह सकते हो सेल उसकी स्पोरोजिनस वॉल बनाएगा और इनर सेल जो है वो अलग-अलग तरीके की प्लेन्स में डिवीजन करेगा और स्पोरोजिनस टिश्यू देगा। तो जो आउटर सेल है उसमें दोनों ही प्रकार के डिवीजन होते हैं। दोनों प्रकार के कौन से, पेरिक्लाइनल एंड एंटीक्लाइनल, दोनों तरीके के डिविजन्स वहाँ पे होते हैं और वह इरेगुलर टीयर्स में सेल्स दे देता है। सबसे अंदर वाली जो यहाँ पर लेयर होती है वो आ, मान सकते हैं कि स्पोरोजिनस टिश्यू बनाने के काम आ जाती है और जो आउटर टीयर्स हैं वो स्पोरोजिनस वॉल सेल्स बनाते हैं। जैसे अगर आप इस चित्र में देखते हैं तो ये प्रीमोर्डिया है स्पोरेंजियोफोर का। स्पोरेंजियोफोर में आप यहाँ पर देख रहे हैं ये स्पोरेंजियल इनिशियल है और ये धीरे धीरे इसका ग्रोथ होने से ये इनिशियल्स नीचे की तरफ चले जाते हैं और आप देखोगे अंडरनेथ आपको पेल्टेड डिस्क के अंदर की तरफ में आपको स्पोरेंजियाज दिखाई देते हैं।
हर एक स्पोरेंजिया का डेवलपमेंट हम देखते हैं तो यहाँ देखिए आप, ये स्पोरोजिनस सेल है जिसको कि पेरिक्लाइनल डिवीजन के कारण आउटर सेल फॉर्म हो गया और ये इनर सेल फॉर्म हो गया। आउटर सेल जो है वह जैकेट सेल कहलाएगा और स्पोरेंजियल वॉल बनाएगा, जबकि इनर सेल्स जो हैं वह स्पोरोजिनस सेल्स बनाएंगे जो कि आगे जाके स्पोर बनाते हैं। तो ये डेवलपमेंट है स्पोरेंजियम का। इसमें इनर मोस्ट लेयर जो स्पोरेंजियल वॉल की बनती है वह इनर मोस्ट लेयर जो है डिफ्रेंशिएट करती है टैपिटम में। टैपिटम जो लेयर है वह नरिशमेंट के काम आती है, जितने भी स्पोरोजिनस टिश्यू है उसका नरिशमेंट जो है टैपिटम सेल्स करते हैं, जो कि सबसे अंदर वाली वॉल लेयर कहलाती है। स्पोरोजिनस सेल्स अलग-अलग हो जाते हैं एक दूसरे से, राउंड स्ट्रक्चर ले लेते हैं और ट्रांसफॉर्म हो जाते हैं स्पोर मदर सेल्स में। कुछ एक ही स्पोरोजिनस सेल्स जो हैं स्पोर मदर सेल की तरह एक्ट करते हैं और जो बाकी बचे हुए स्पोरोजिनस सेल्स होते हैं वो डीजनरेट हो जाते हैं, मतलब ख़त्म हो जाते हैं और एक multi nucleated nourishing substance generate कर लेते हैं जो कि पोषण प्रदान करेगा किसको, स्पोर मदर सेल को। स्पोर मदर सेल जो है, क्योंकि अब तक आप पढ़ रहे थे वो स्पोरोफाइट प्लांट था तो स्ट्रक्चर डिप्लॉइड था, लेकिन हैप्लॉइड स्पोर जो होता है वो हैप्लॉइड होता है, तो इसका मतलब यहाँ पर मियोटिक डिवीजन होगा जिसके कारण कि हैप्लॉइड स्पोर्स जनरेट होंगे। अब जो स्पोर्स बनते हैं वह सारे स्पोर्स जो हैं एक ही साइज़ के, एक ही शेप के होते हैं और ये जनरा जो है वह होमोस्पोरस जनरा है। equisetum जो है होमोस्पोरस है। आपको मैंने जनरल टॉपिक्स में हेट्रोस्पोरी बताया था, तो हेट्रोस्पोरी जो है वह दो प्रकार के स्पोर, एक से अधिक प्रकार के स्पोर्स जहाँ पे जनरेट, जनरेट होते हैं उसको हेट्रोस्पोरी कहा जाता है। जहाँ पे आपने सिलैजिनेला जो है वो हेट्रोस्पोरी है, उसमें हेट्रोस्पोरी देखी जाती है, लेकिन यहाँ पर ये होमोस्पोरस है, मतलब सारे स्पोर्स एक समान हैं। अब आते हैं कि स्पोरेंजियम जब फॉर्म हो जाता है तो वो कैसे, उसका क्या स्ट्रक्चर होता है, किस प्रकार से वह दिखता है। तो मैच्योर जो स्पोरेंजिया है वह sac like elongated cylindrical structure होता है जो कि अंदर की तरफ में, बेल्टेड डिस्क के अंदर की तरफ में हैंग करता हुआ दिखाई देता है या अटैच्ड होता है। उसके चारों तरफ जैकेट लेयर पाई जाती है जो कि टू लेयर्ड होती है। इनर लेयर जो है उसके सेल बहुत कंप्रेस्ड होते हैं, आउटर लेयर जो है उसमें हेलिकल थिकनिंग पाई जाती है और जो कि स्पोरेंजियल डेहिसेंस में भी इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करती है। अब आते हैं डेहिसेंस ऑफ स्पोरेंजियम की कैसे फटेगा, किस प्रकार से स्पोर निकलेंगे। तो जब मैच्योर हो जाता है स्पोरेंजियम तो जो कोन का या स्ट्रॉबिलर एक्सेस है, कोन की जो एक्सेस है वह इलोंगेट होती है, मतलब लंबाई में बढ़ जाती है, जिसके कारण कि स्पोरेंजियोफोर सेपरेट हो जाते हैं, अलग-अलग हो जाते हैं और स्पोरेंजियाज एक्सपोज हो जाते हैं। स्पोरेंजियाज जो हैं उनमें स्प्लिट, स्प्लिट हो जाते हैं, वह लॉन्गिट्यूडनल लाइन बन जाती है। क्यों? क्योंकि वहाँ पर हाइग्रोस्कोपिक रिस्पॉन्स है सेल वॉल्स का। डिफरेंशियल हाइग्रोस्कोपिक रिस्पॉन्स के कारण सेल वॉल के मतलब हाइग्रोस्कोपिक से मतलब है कि कुछ पानी का, पानी को एब्जॉर्ब करती हैं उनकी सेल्स की वॉल और कहीं एब्जॉर्प्शन ज़्यादा होता है, कहीं कम होता है तो प्रेशर पड़ता है वॉल पे और वॉल फट जाती है और स्पोरेंजियम में से स्पोर बाहर निकल सकते हैं। तो स्पोर्स जो हैं वो अब हमने स्पोरेंजियम के बारे में पढ़ लिया, अब हम पढ़ेंगे कि स्पोर किस प्रकार का होता है। तो स्पोर यहाँ स्फेरिकल होता है, गोल होता है और डेंसली फिल्ड होता है क्लोरोप्लास्ट से। सेल वॉल जो है वह चार लेयर स्ट्रक्चर होता है, कॉन्सेंट्रिक लेयर्स एक दूसरे, एक के बाद एक पाई जाती है लेयर्स। सबसे अंदर वाली जो लेयर है, इनर मोस्ट लेयर, उसको कहते हैं इंटाइन। उसके उसके बाहर जो लेयर है उसको कहते हैं एक्साइन। उसके बाहर जो मिडिल लेयर है उसको कहते हैं क्यूटिकुलर लेयर, और सबसे बाहर जो लेयर होती है उसको कहते हैं पेरीस्पोर। तो आउटर जो दो लेयर्स हैं, क्यूटिकुलर लेयर एंड पेरीस्पोर जो हैं, वह डिसइंटीग्रेट हो जाती हैं, मतलब ख़त्म हो जाती हैं और मतलब डिसइंटीग्रेट हो जाती हैं। जितने भी non functional spore mother cells थे और टैपिटल सेल्स थे, उनकी ये सारी वॉल डिसइंटीग्रेट हो जाती है और मेच्योरिटी के टाइम पे एपीस्पोर जो है स्प्लिट हो जाती है रिबन शेप्ड या बैंड शेप्ड स्ट्रक्चर में, जो कि फ्लैट स्पून लेयर्ड उनकी टिप होती है। आउटर इसमें ये सिर्फ दो आउटर लेयर के बारे में हम बात कर रहे हैं कि the two outer layers that is cuticular layer and epispore जो है they are derived. कहाँ से आई, कहाँ से थी वो, कैसे मिली थी। चार लेयर आपको बताई, intine, exine, middle cuticular layer and epispore या पेरीस्पोर। तो आउटर दो लेयर के लिए कह रहे हैं कि क्यूटिकुलर और एपीस्पोर जो लेयर है बनी कैसे, disintegration of non functional spore mother cell. Spore mother cell मैंने आपको बताया था डेवलपमेंट में कि स्पोर मदर सेल्स फॉर्म होते हैं, उसमें से कुछ एक ही स्पोर मदर सेल से स्पोर बनता है, तो बाकी सारे डिसइंटीग्रेट हो जाते हैं। तो डिसइंटीग्रेट जो होते हैं स्पोर मदर सेल्स या टैपिटल लेयर जो कि इनर मोस्ट लेयर है, वो फिर मेच्योरिटी टाइम में एपीस्पोर बनाती है, वो फिर एपीस्पोर और क्यूटिकुलर लेयर बनाती है। तो ये उनके डिसइंटीग्रेशन से फॉर्म होती है। और जब ये एपीस्पोर बन जाती है, मेच्योर हो जाती है, तो ये स्प्लिट हो जाती है, चार भागों में विभाजित हो जाती है, रिबन लाइक या बैंड शेप्ड स्ट्रक्चर बना लेती है। और ये जो बैंड शेप्ड स्ट्रक्चर हैं ये एक कॉमन पॉइंट पे स्पोर से जुड़े हुए होते हैं, बाकी ये फ्री होते हैं और टाइटली कॉइल्ड होते हैं स्पोर वॉल के चारों तरफ।
इनको ये जो रिबन शेप्ड या बैंड शेप्ड जो स्ट्रक्चर है, इनको इलेटर्स कहा जाता है और ये हाइग्रोस्कोपिक नेचर के होते हैं। कहने का मतलब पानी को एब्जॉर्ब कर सकते हैं। तो जब स्पोर जो है मॉइस्ट होता है, नमी वाला होता है, तो ये इलेटर्स स्पाइरली उसके चारों तरफ कॉइल्ड रहते हैं। जैसे ही स्पोर ड्राई हो जाता है, अनकॉइलिंग शुरू हो जाती है, इलेटर्स भी जो है वह उसकी कॉइलिंग ख़त्म हो जाती है, मतलब लिपटे हुए होते हैं वो हट जाते हैं उससे। ये देखिए ये स्पोर है, इसमें चार वॉल बताइए, इनर मोस्ट इंटाइन, फिर एक्साइन, ये वाली एक्साइन अंदर वाली, फिर है आपकी मिडिल लेयर और फिर ये लास्ट वाली है आपकी एपीस्पोर। इस तरीके से ये देखिए इलेटर्स कॉइल्ड है, ये स्पून शेप्ड स्ट्रक्चर है सामने की तरफ में, एक पॉइंट ऑफ अटैचमेंट होता है इनका, यहाँ पे एक पॉइंट ऑफ अटैचमेंट है और ये, ये इस तरीके से एक स्पोर से चार इलेटर्स जुड़े हुए हैं। अब ये अनकॉइल्ड जो इलेटर्स हैं, ये अनकॉइल्ड इलेटर्स एक दूसरे इलेटर्स के साथ में उलझ जाते हैं और इससे प्रेशर क्रिएट करते हैं वॉल पे, और जिससे कि स्पोरेंजिया की वॉल फट जाए और स्पोर्स बाहर निकल जाए। तो डिस्पर्सल में आप एक तरीके से कह सकते हैं कि ये डिस्पर्सल में मदद करते हैं, फैलाव में कि स्पोर किस तरीके से फैल सकता है। अब आते हैं हम कि इलेटर्स हमने टेरिडोफाइट में भी पढ़ा था, टेरिडोफाइट में भी हम पढ़ रहे हैं, इवन हमने ब्रायोफाइट में भी इलेटर्स पढ़े थे। तो क्या फ़र्क है ब्रायोफाइट के इलेटर्स में और टेरिडोफाइट के इलेटर्स में, ये देख लेते हैं थोड़ा सा। तो इलेटर्स जो ब्रायोफाइट में थे वह कंप्लीट सेल से डिफ्रेंशिएट हुए थे, कंप्लीट सेल से बने थे, जबकि ये जो इलेटर्स हैं ये स्पोर की जो एक वॉल है एपीस्पोर, उसकी स्प्लिटिंग के द्वारा फॉर्म हुए हैं। दूसरा पॉइंट आता है कि इलेटर्स जो ब्रायोफाइट में थे वह डिप्लॉइड स्ट्रक्चर था उनका, डिप्लॉइड नेचर था उनका, स्टेराइल थे और स्पिंडल लाइक थे और उनके अंदर स्पाइरल थिकनिंग पाई जाती थी। लेकिन अगर आप इन टेरिडोफाइट के equisetum के लेटर्स की बात कर रहे हैं तो ये हैप्लॉइड है नेचर में, क्योंकि ये स्पोर की वॉल से बने हैं। दूसरा रिबन लाइक हैं, स्पून शेप्ड इनकी टिप है और इनमें कोई भी स्पाइरल थिकनिंग नहीं पाई जाती। तो दोनों में फ़र्क है नेचर में, दोनों के उत्पत्ति में भी फ़र्क है और दूसरे नेचर में भी। ये जो ब्रायोफाइट वाले लेटर्स हैं वो डिप्लॉइड थे और जो टेरिडोफाइट वाले लेटर्स हैं वो हैप्लॉइड है। तो ये अंतर है, लेकिन दोनों का काम सेम है, फंक्शन सेम है। कैसे कि ब्रायोफाइट में भी ये हाइग्रोस्कोपिक नेचर के थे, पानी को एब्जॉर्ब करने वाले थे और वहाँ पे भी स्पोरेंजिया के डेहिसेंस में मदद करने वाले थे, स्पोर्स को डिस्पर्सल करने में वहाँ भी हेल्प कर रहे थे। और यहाँ पर भी ये काम इनका यही है कि ये एब्जॉर्प्शन करते हैं पानी का और ये स्पोर्स को स्प्रेड करने में मदद करते हैं। तो दोनों का काम बिल्कुल सेम है, बस दोनों की उत्पत्ति और दोनों का नेचर अलग-अलग है, लेकिन फंक्शन सेम है।
Thank you so much. आशा करती हूँ वीडियो आपको समझ में आया होगा। इसमें हमने पूरा रिप्रोडक्शन के बारे में, स्पोर से किस प्रकार से रिप्रोडक्शन हो सकता है ये पढ़ा, वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन क्या है, कैसे हो सकता है, ये चीज़ हमने यहाँ पर देखी है। और जिन जिन भी स्टूडेंट्स ने इसको वीडियो को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वो चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि उनको नए जितने भी वीडियोस मैं बना के डालती हूँ वह सारे उनको पता चलें और वह उन वीडियोस से लाभान्वित हो जाएं। कुछ भी आपको इस वीडियो में नहीं समझ में आ रहा है आप मुझे व्हाट्सएप करके पूछ सकते हैं, आप बुक से भी पढ़िए और दूसरा आप कमेंट बॉक्स में कमेंट डाल के भी पूछ सकते हैं। Thank you so much.